हेलो दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल उपचार नुसके में दोस्तों हम उपचार नुसके चैनल में रोजाना एक नया और ग्यानवर्दक वीडियो अपडेट करते हैं यदि आप उपचार नुसके चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो उप्चार नुसके चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे आप आसानी से रोजाना एक नया और ग्यानवर्दक वीडियो देख सकते हैं दोस्तों आज हम काफी इंट्रेस्टिंग टॉपिक पर बात करेंगे आज हम कुछ ऐसे सपनों के बारे में बताएंगे जिने देखने से व्यक्ति का प्रेम भ्यूआ होना निश्चित है आजकल अधिकान से युवा प्रेम भ्यूआ करना चाहते हैं और इसके लिए वे कई तरह के प्रियाज भी करते हैं फिर भी ये नहीं समझ पाते कि उनका प्रेम भ्यूआ होगा या नहीं ऐसे में जोति सास्रिक के अनुसार नीद में दिखाई देने वाले सपने से भी प्रेम भ्यूआ होने या ना होने का संकेत प्राप्त होता है तो आएए जानते हैं कौन से सपने देखने से प्रेम भ्यूआ होना निश्चित है यदि कोई व्यक्ति सपने में सुन्दर चीड़िया को चहे चाहते हुए देखता है तो आए जानते हैं इसका अर्थ क्या होता है यदि कोई यूगती स्वापने में किसी सुन्दर चीड़या को चहा चाहती हुई देखती है तो उसका प्रेम बिवा तक अवेस्ते पहुंसता है इसके बाद जानते हैं स्वैंग को पलंग पर बिस्तर बिचाते हुए देखना कैसा होता है यदि कोई व्यक्ती स्वैंग को पलंग पर बिस्तर बिचाते हुए देखे तो सीख रही किसे ने किसी से उसका प्रेम संबंदि बन सकता है या प्रेमी से उसका बिवा भी हो सकता है इसके बाद जानते हैं यदि कोई व्यक्ति सपने में सरकस में कलावाजी दिखाता है तो इसका अर्थ क्या होता है यदि कोई व्यक्ति सपने में सरकस में कलावाजी दिखाए या किसी और को कर्तब दिखाते देखे तो उस व्यक्ति के प्रेम में कोई तीसर व्यक्ति दखल दे सकता है इसके बाद जानते हैं सपने में फिल्म देखना कैसा होता है यदि कोई व्यक्ति सपने में फिल्म में देखे और फिल्मे में प्रेम दरस्ते देखता है तो उसके प्रेम संबंद में बड़ी परेसानिया उत्पन्न हो सकती है दोस्तों आईएब जानते हैं सपने म कोई व्यक्ति संगित सुनता है तो यह बहुती सुभ माना जाता है कहा जाता है कि उस व्यक्ति को प्रेम संबंध में सुख की प्राप्ति होती है दोस्तों अगर आपको हमारी द्वारा बताए गई यह सभी बाते पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल उप्चान उसके को सब्स